हे महाराज, जंगल के जो आपने दुख गिनाए, यदि आप कंदमूल फल खा सकते हैं तो क्या मैं नहीं खा सकती? आपके पीछे, आपके चरणों के सहारे क्या मैं नहीं चल सकती? और आपने ये भी कहा कि राक्षसगण घूमते हैं, किसकी हिम्मत है जो रघुकुल के पुत्र वधू की ओर देख पाए? महाराज, आप साथ दें तो पर्णशाला को भी सुर सदन मान लूँगी, कंदमूल फल को अमृत तुल्य मानूँगी। आपके साथ पैदल यात्रा मेरे जीवन का परम सौभाग्य होगा महाराज।
किसी चीज़ को शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात उसे मिलाने की कोशिश करती है और ये कोशिश अ, कामयाब हो गई है अ, निकिता की, राइट निकिता?
जी, मेरा ये मानना है कि किसी चीज़ को अगर शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात उसे आपसे मिलाने की कोशिश में लग जाती है। कायनात तो मैंने देखी नहीं, लेकिन अगर किसी चीज़ को शिद्दत से चाहो तो एक माँ उसके लिए दुनिया से भी लड़ जाती है। एंड
तो यहाँ पर जो है अ, कितना हाथ रहा, कितना आशीर्वाद रहा माँ का?
मैं खड़ी हूँ तो मेरी मम्मी की वजह से आज यहाँ पे हाथ और आशीर्वाद और पूरा साथ और पूरा सपोर्ट उज्जैन का लेके खड़ी हूँ आज मैं।
जय महाकाल।
जय श्री महाकाल।
तो द- कैसी थी ये पूरी जर्नी? मतलब एमपी रिप्रेजेंट किया, एमपी की बेटी हो आप और यहाँ आके जो है अपना एक मुकाम हासिल कर लिया है आप, तो कितना अच्छा फील हो रहा है? ये जो फीलिंग, ये वाली जो फीलिंग होती है, प्राउड फीलिंग।
एमपी की बेटी से अब भारत की बहू वाली फीलिंग आ रही है मुझे, सच बताऊँ तो। इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का ताज मेरे सिर पे है। अब मुझे अपने वर्ल्ड वर्ल्ड स्टेज पे जाके भारत को रिप्रेजेंट करना है। बहुत खूबसूरत सफ़र रहा है, बहुत अच्छा रहा है और काफ़ी कुछ उसमें संघर्ष भी आए थे जिसको बहुत खूबसूरती से मैंने लिया क्योंकि मेरी मम्मी मेरे साथ थी। और मुझे ऐसा लगता है कि जब हम हमारी कोई मन पसंदीदा चीज़ कर रहे होते हैं या हमारे जो दिल करना चाहता है अगर हम वो कर रहे होते हैं तो वो संघर्ष फिर संघर्ष नहीं रहता है, वो सौभाग्य में बदल जाता है। तो मेरा सौभाग्य रहा है कि मैं फेमिना मिस इंडिया के मंच तक आई, जैसे भी आई, जितने भी स्ट्रगल से आई, पर मैं आई और आज मैं भारत की बेटी मिस इंडिया बन के, फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड बन के मिस वर्ल्ड 2026 में अपने आप को रिप्रेजेंट करूँगी और मुझे आपका बहुत बहुत सारा सपोर्ट लगेगा, तो प्लीज़ बने रहिएगा मेरे साथ।
अच्छा, थिएटर से ये जो है आपका सफ़र शुरुआत हुई थी और अब यहाँ तक आके पहुँची है और आगे कहाँ जाने वाली है?
रंगमंच से शुरू हुई थी तो रंगमंच पे ही ख़त्म करूँगी, क्योंकि ये लाइफ का एक सर्कल होता है, तो ये फिल्मों के थ्रू होके जाएगा। एक्टिंग मुझे करनी है, मुझे काफ़ी सारा कैमरा पे काम करना है, मुझे बहुत नाम करना है अपने अपने देश का, अपने प्रदेश का, मेरे मम्मी पापा का। लेकिन ये सब करने के बाद लाइफ के उत्तरार्ध में मैंने सोचा है कि मैं फिर उज्जैन जाऊंगी। रंगमंच को जितना मैंने एक्सपीरियंसेस गेन किए हैं, जितना मैं बाहर से खुशियाँ ली है, सब जाके मैं उज्जैन में दे दूँगी, क्योंकि मुझे लगता है कि हम जिस शहर में या जिस जगह हमारा जन्म हुआ होता है, हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम उसे वापस दोबारा दें। तो यही है मेरी आगे की जर्नी के लिए मेरी प्लानिंग्स। अभी तो मुझे मिस वर्ल्ड का खिताब चाहिए, उसके बाद मुझे बहुत सारी फिल्में करनी है, मुझे बहुत सारा लिखना है।
से कुछ ऑफर्स भी आना शुरू हो गए, हमने सुना।
ऑफ़र्स तो मैं नहीं कहूँगी ऑफिशियली, लेकिन हाँ, मैं मुझ में पोटेंशियल काफ़ी सारे लोगों ने देखना चालू किया है। अभी मैंने एक आर्टिकल पढ़ा था अपने बारे में, जो अनीस बाज़मी सर और मधुर भंडारकर सर ने लिखा था, और मुझे काफ़ी काफ़ी अच्छा लगा अपने बारे में जान के कि अब जाके फाइनली इतने सालों बाद, इतनी तपस्या के बाद मैं कहूँगी, क्योंकि सात साल मैंने अपने थिएटर में दिए हैं। अगर मैं थोड़ी सी भी स्टेज पे दिख रही हूँ तो बाबा महाकाल का आशीर्वाद है।
अच्छा, कौन सा एक ऐसा हीरो होगा जिनके साथ काम करने की इच्छा है, बचपन से है, अभी है, किसके साथ?
वैसे मुझे रणवीर सिंह जी काफ़ी पसंद हैं, वो ऑलरेडी एक डिम्पल क्वीन के साथ हैं, तो अगर वो परमिशन देंगी तो रणवीर सिंह जी के साथ काम करना पसंद करूँगी।
और कोई ऐसे फेवरेट डायरेक्टर जिनके साथ काम करना हो?
रणवीर सिंह जी को दिखाने वाले मेरी नज़रों में सबसे ज़्यादा वो रहे हैं Sanjay Leela Bhansali sir. He is a legend. So कभी लाइफ में मौका मिले, उनको मुझ में पोटेंशियल दिखे, मैं इस काबिल हो पाऊँ कि मैं उनकी फ़िल्मों में लीड कर पाऊँ, तो मैं बिल्कुल चाहूँगी कि संजय लीला भंसाली सर की फ़िल्मों में काम करूँ एज अ लीड।
जैसे ये पेजेंट में एंट्री की, कितना भार लगा खुद पर, कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लगी कि स्टेट रिप्रेजेंट कर रही थी और अब तो आप देश रिप्रेजेंट करेंगी, तो कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी और बढ़ गई है?
मैं असल में उज्जैन से पहली लड़की हूँ जो फेमिना मिस इंडिया के लिए जिसने रजिस्टर भी किया है, और मैं मेरे राज्य से पहली लड़की हूँ जो फेमिना मिस इंडिया का खिताब जीती है, जो क्राउन घर लेकर आई है। कोई टॉप फाइव पोजीशंस में भी आज तक नहीं रहा है फेमिना मिस इंडिया के स्टेज पे। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी तो थी, क्योंकि हमारे यहाँ के लोग बड़े मासूम, बड़े सिंपल से लोग होते हैं, तो कोई भी अगर हमारे शहर से किसी भी चीज़ के लिए आगे जाता है तो उन्हें, जैसे मेरे यहाँ के लोगों को नहीं पता था कि फेमिना मिस इंडिया होना क्या होता है, क्या होता है मिस इंडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। उन्हें सिर्फ इतना पता था कि हमारे यहाँ की बेटी जा रही है मिस इंडिया में और उसको वो चीज़ करके खुशी मिलती है, क्राउन मिलेगा तो उसे बहुत खुशी मिलेगी, तो उसको क्राउन मिल जाना चाहिए। एक यही सपोर्ट रहा रहा था मेरी फैमिली का और मेरे स्टेट का और मेरी सिटी का। तो मेरे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी थी उनकी, क्योंकि काफ़ी मेरे मेरे माता पिता ने काफ़ी ज़्यादा ऐसे हाइप अप कर दिया था जब मेरा स्टेट सिलेक्शन हुआ था। सबकी मेरे साथ काफ़ी सारी उम्मीदें थी, तो एक उनकी उम्मीदों पे खरा उतरने की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी जो शायद मैंने आज पूरी कर दी है।
फिलहाल जो है सर पे कितना भार है, कितना केजी है ये?
कितना केजी है ये तो पता नहीं, पर हाँ, ये डेफिनेटली बहुत भारी है, ना सिर्फ उसके वज़न से लेकिन उसके रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ से भी। लेकिन यहाँ से ये बड़ा हल्का फील देता है क्योंकि अब जाके लगता है कि शायद हम हमारे माँ बाप ने जो हमारे लिए इतने वक्त से किया है उनको एक टाइटल दे पाई मैं, जो वो कह सके कि हम निकिता पोरवाल के माँ बाप हैं।
हमारी ओर से भी congratulations and all the best.